अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to Saira Noori's kitchen. आज मैं अपने किचन में आपके लिए Ramazan Special बहुत ही मज़ेदार Chana Chaat की रेसिपी लेकर आई हूँ। ये Chana Chaat खाने में बहुत ही मज़ेदार है और finger licking Chana Chaat है। इसको खाकर आपको बहुत ही मज़ा आएगा, आपका पेट भर जाएगा लेकिन नीयत नहीं भरेगी और आपका दिल करेगा कि आप इसको बार बार बनाएं। ये इतनी मज़े की Chana Chaat है और ये घर में बहुत ही साफ़ सुथरे तरीके से बनाई जाती है। तो चलें इसको हम स्टार्ट करते हैं। तो इस Chana Chaat को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक बोल ले लिया है और, और यहाँ मैंने एक कप सफ़ेद चने ले लिए थे रात को और उनको धोकर मीठा सोडा डालकर भिगो दिया था और सुबह बॉईल कर लिया था। और आप देख सकते हैं कि इनको दबाने से ये कितने आराम से मैश हो गया है। तो इस तरह से आपने नरम इसको बॉईल कर लेना है। नमक डालकर बॉईल किया था और इसके बाद मैंने इनको ठंडा कर लिया था। तो अब हम बोल में पहले चने ऐड करेंगे। चने ऐड करने के बाद यहाँ पर मैंने आलू ले लिए थे, दो अदद बड़े साइज़ के आलू लेकर मैंने उनको छील कर बॉईल कर लिया था। अब मैं इसमें आलू डाल दूँगी। तो आलू डालने के बाद यहाँ पर अब मैं चने और आलू दोनों को अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी ताकि ये इक्वली जो है वो मिक्स हो जाए। तो चने और आलू मिक्स करने के बाद अब मैं इसमें मसाले डालूँगी। तो इसमें हमने सिर्फ दो ही मसाले डालने हैं, जिनमें से ए वन टीस्पून या टू टीस्पून मैंने इसमें रेड चिली फ्लेक्स डाले हैं और इसी तरह से मैंने इसमें हस्ब ज़ायका नमक डाला है। मैंने इसमें नमक जो है वो टू टीस्पून डाला है। आप अपने जायके के मुताबिक इसमें नमक डाल सकते हैं, क्योंकि हमने इसमें चाट मसाला भी डालना है और चनों में भी हमने नमक डालकर बॉईल किया था। अब इन मसालों को भी हम चने और आलूओं के साथ मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर मैंने एक छोटे साइज़ का प्याज लिया था और उसको मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया था। तो अब वो प्याज मैं इसमें ऐड कर दूँगी। थोड़ा सा प्याज आपने बचा लेना है। और यहाँ ये दही है जो मैंने आधा किलो दही यहाँ पर ली है और उसको अच्छी तरह से बीट कर लिया है। आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक अगर दही ज़्यादा इस्तेमाल करना चाहते हैं तो ज़्यादा भी ले सकते हैं और कम भी कर सकते हैं। तो अब इन चनों के ऊपर मैं दही डाल दूँगी। ये दही जो है वो
खट्टा नहीं है, ये मीठा दही है। अगर आपका दही खट्टा हो तो आप उसमें थोड़ी सी चीनी भी ऐड कर सकते हैं उसको मीठा करने के लिए। तो यहाँ पर अब मैं एक टमाटर मैंने लिया था बड़े साइज़ का, उसको भी मैंने चॉप कर लिया था और ये टमाटर थोड़ा सा सख्त था और इसको इनमें से मैंने बीज निकाल दिए थे, तो इसलिए बीज के बगैर मैंने इसमें टमाटर चॉप करके डाल दिए हैं। टमाटर डालने के बाद अब मैं इमली की सॉस डाल दूँगी और आपने अपनी ज़रूरत के मुताबिक इमली की सॉस डालनी है, जितना आप खाना पसंद करते हैं। बाद में आप इसको अलहदा भी सर्व कर सकते हैं। फिर मैंने यहाँ पे ग्रीन चिली सॉस डाल दी है, जिसमें कि धनिया और ग्रीन चिलीज यूज़ हुए हैं। और यहाँ मैंने चाट मसाला डाल दिया है। चाट मसाला भी आपने हस्ब ज़ायका डालना है। मैंने वहाँ यहाँ वन टीस्पून चाट मसाला ऐड किया है।
चाट मसाला डालने के बाद अब चने और आलू इन सब चीज़ों को हम हल्के हाथों से थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। जो हमने इसके ऊपर दही डाली थी वो दही जो है वो नीचे तक चनों में चली जाती है, ख़ुद ही चली जाती है। तो इस तरह से आपने सिर्फ ऊपर से मिक्स करना है। अब हम इस पर जो आलू थोड़े से उबले हुए मैंने बचा लिए थे वो इस पे डाल देंगे। वो डालने के बाद अब मैंने इस पर पापड़ी डाल दी है। ये पापड़ी मैंने बाज़ार से ख़रीदी है जो बनी बनाई है, क्योंकि रमज़ान के महीने में इतना टाइम नहीं होता, तो आप भी पापड़ी बनी बनाई ले सकते हैं या घर पे बना सकते हैं। अब पापड़ी ऐड करने के बाद मैंने इसमें इमली की चटनी मज़ीद ऐड कर दी है और ग्रीन चटनी भी मैंने इसमें ऊपर से और और ऐड की है। अगर आप चाहें तो ऐड करने की बजाय आप अलहदा से इसको सर्व कर सकते हैं कि अगर किसी ने मज़ीद डालनी हो तो वो दही, इमली की चटनी और ग्रीन चटनी डाल सकते हैं। तो व्यूवर्स, यहाँ पर हमारी Chana Chaat तैयार है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।